मेरा चैलेंज है, चुनौती है, माननीय विधायक जी मेरे सामने आके हमसे वार्तालाप करके देख लें, अगर मेरी बातों का जवाब दे देंगे मैं राजनीति से इस्तीफा दे दूंगा। विपक्ष मतलब कुछ नहीं है, वो अगर विपक्ष आवाज उठाएगा तो उन पर मुकदमा किया जाएगा, विपक्ष अगर बोलेगा तो उनके घर बुलडोजर चलाया जाएगा। टेनी का इस्तीफा क्यों नहीं हुआ? टेनी पे बुलडोजर कब चलेगा? गरीब परिवारों का सपना था लैपटॉप, मोबाइल तो बहुत छोटी चीज है, उन्होंने लैपटॉप देने का वादा किया, वो टैबलेट दे के चले गए। और टैबलेट कब दे रहे हैं? जब उनकी नाव डूब रही है। लेकिन जब उपचुनाव में मोदी की सल्तनत हिली, क्योंकि मोदी कुर्सी बचाने के लिए किसी हद तक जा सकते हैं, वो भारत पाकिस्तान का विलय करा सकते हैं। ये कहीं ना कहीं ये कुर्सी बचाने के लिए और देश को धोखा देने वाला लोकतंत्र में ऐसा प्रधानमंत्री, ऐसा मुख्यमंत्री नहीं मिलेगा। जिस तरीके से गंजे को बाल नहीं है उसको मोदी जी ने कंघी दे दिया। डीजल कहाँ चला गया, पेट्रोल कहाँ चला गया, सरसों का तेल कहाँ चला गया? याद करो जब सचिन तेंदुलकर शतक मारता था तो लोग ताली बजाते थे, मिठाइयाँ बढ़ती, पटाखा फूटता था। आज मोदी जी ने पेट्रोल में शतक मार दिया। AKHILESH यादव जी से भयभीत होकर ये रात कर्फ्यू लगाने का काम करते हैं। अगर कर्फ्यू लगाना हो तो दिन में लगाओ। आज दो दो लाख की मोदी जी भीड़ कर रहे हैं तो कोरोना नहीं फैल रहा क्या? एक AKHILESH यादव लाल टोपी से चिढ़ है, वो बताओ एक प्रधानमंत्री देश के इतने बड़े सूबे का प्रधानमंत्री, वो कहता लाल लाल टोपी वाले खतरे के वो निशान है। अरे हमारा भी खून लाल है और मोदी जी आपको लाल खतरे से निशानी है, लाल तो इंकलाब का निशान है, लाल तो हमारा खून है। आप लाल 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 रंग से बात करते हो, अपना उंगली चीर के दिखा दो, अगर आपके खून पीला निकल जाएगा उसी दिन मैं आपका जिंदाबाद कह दूंगा। जिस दिन मैं विधायक बनूंगा तो हमारे विधानसभा में चार थाने हैं, मैं चेतावनी और चैलेंज देना चाहता हूं, उन थानेदार की हिम्मत नहीं होगी किसी गरीब मजलूम दलितों पिछड़ों का वो शोषण कर सके। ये मेरे सपना है।
और आप Utkarsh Patrika देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ वैभव सिंह। फरेंदा विधानसभा में मौजूद हूं, महाराजगंज जिले का फरेंदा विधानसभा क्षेत्र है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए इस समय यहीं के स्थानीय नेता हैं, युवा नेता कह सकते हैं, अमित चौबे नाम है इनका, और SAMAJWADI PARTI की राजनीति करते हैं और विधानसभा की दावेदारी भी कर रहे हैं। SAMAJWADI PARTI के अगर स्थानीय नेताओं की बात करें तो इनकी आवाज़ बड़े प्रखरता से निकलती है और थोड़ा सा तेज तर्रार इनका छवि है और कहीं कहीं विवादित भी थोड़े हो जाते हैं। अब इन सब बात, इन सब चीज़ों को इन्हीं इन्हीं से जानेंगे और इन्हीं से बातचीत करेंगे। सबसे पहले तो बहुत स्वागत है आपका Utkarsh Patrika में।
बहुत बहुत धन्यवाद। Utkarsh Patrika कम से कम गांव खरिहान किसानों की बात जाकर विपक्ष नेताओं की ओपिनियन ले रहे हैं, इसके लिए मैं आपको साधुवाद करता हूं। क्योंकि लोकतंत्र में चौथा स्तंभ है मीडिया, लेकिन इस सात आठ साल के सरकार में मोदी ने जिस तरीके से मीडिया को रौंदने का काम किया और विपक्ष को रौंदने का काम किया, सत्ता और विपक्ष एक दूसरे के पूरक होते हैं। विपक्ष मतलब महावत होता है, अगर सरकार गलत काम कर रही है तो विपक्ष की नैतिक जिम्मेदारी होती है कि सत्ता पक्ष को सही रास्ता दिखाने के लिए। लेकिन दुर्भाग्य हमारा है कि हमारे देश का प्रधानमंत्री और हमारे सूबे का मुख्यमंत्री वो विपक्ष मतलब उनके लिए ना के बराबर है। विपक्ष मतलब कुछ नहीं है। वो अगर विपक्ष आवाज उठाएगा तो उन पर मुकदमा किया जाएगा, विपक्ष अगर बोलेगा तो उनके घर बुलडोजर चलाया जाएगा। मेरा सवाल है कि YOGI जी का बुलडोजर सारी विपक्ष के नेताओं पे चल रहा है और अजय मिश्रा ऑफ टेनी जिसको सीबीसीआईडी ने और सीबीआई की जांच के लिए सिफारिश गई थी, सारे लोगों ने उसके लड़के को दोषी मान लिया है। अब तक टेनी का इस्तीफा क्यों नहीं हुआ? टेनी पे बुलडोजर कब चलेगा? आखिर किसानों को, हमारा देश जय जवान और जय किसान के नारों पे चलने वाला देश था, और आज किसान पे एक केंद्र का राज्य मंत्री का बेटा दिन दहाड़े उसको रोकते हुए चला गया, पूरी देश की मीडिया ने देखा। अब तक ये था कि नहीं वो दोषी नहीं है, निर्दोष है, वो मौके पे नहीं थे, लेकिन जब जग जाहिर हो गया, सारी उसके खिलाफ आरोप तय हो गए, तो अब तक अजय मिश्रा टेनी का इस्तीफा क्यों नहीं हुआ, उनके घर बुलडोजर क्यों नहीं चला?
अब यह तो बड़ा सवाल है, क्योंकि अभी पिछले दिनों मीडिया कर्मियों के साथ भी उनका एक वीडियो वायरल हुआ जिसमें मीडिया कर्मियों के साथ भी उन्होंने अभद्रता की, तो कहीं ना कहीं ठीक तो नहीं है। और मीडिया भी यह सवाल उठा रही है, विपक्ष भी उठा रही है, लेकिन यह सरकार ही जाने कि आखिर कब बर्खास्तगी होगी। अब आपकी बात करेंगे, आप SAMAJWADI PARTI की दावेदारी कर रहे हैं यहाँ इस विधानसभा से, फरेंदा विधानसभा से। अभी का क्या माहौल है फरेंदा विधानसभा में?
आप सोचो, मेरे खानदान में कोई एक आदमी राजनीति से वास्ता नहीं है। मेरा खानदान फौजी परिवार का है, मेरे बड़े बड़े पिताजी, मेरे चाचा, मेरे सगा बड़ा भाई, तीनों लोग देश की सेवा कर रहे हैं और हमारे पिताजी और हमारे चाचा कारगिल युद्ध को भी लड़े हैं। कोई परिवार नहीं चाहता कि इस जो राजनीति पैसों वाली की राजनीति हो चुकी है, कोई हम लोग आम परिवार से बिलोंग करते, कोई नहीं चाहता कि मेरा बेटा नेता बने, क्योंकि नेतागिरी जिस स्तर पे आ गई है, आज पैसों वालों का बोलबाला है, माफिया गुंडों का बोलबाला है, ठेकेदारों का, जमींदारों का बोलबाला है। लेकिन मैं आम परिवार से निकल कर एक मेरे मन में एक सोच थी शुरू से कि मैं कुछ ऐसा काम करूं कि अपने विधानसभा के लोगों को सुख दुख का साथी बनूं, नौजवानों का आवाज़ बनूं, और जहां जुर्म हो उसका एक माध्यम है राजनीति। मेरे एक भाई है, मीडिया में अच्छे मुकाम हासिल किए हैं, उनका ये लाइन था, मेरे भाई का शौक था फौज का, मेरा शौक था राजनीति का, कि जो दबे कुचले लोग हैं, जो वंचित लोग हैं, उनको आगे आकर उनको आगे ले जाने का काम किया जाए। और नौजवानों, चूंकि आज सबसे बड़ी जिम्मेदारी नौजवानों को कंधे पे है, और नौजवानों की जो तकदीर और तस्वीर अगर कोई बदल सकता था, उनका नाम है माननीय AKHILEsh यादव। लेकिन इस YOGI सरकार ने नौजवानों को जिस तरीके से जुमले जुमलेबाजी करके, आज बताओ नौजवान तैयारी कर रहा है, परीक्षा की तैयारी कर रहा है, सारी चीज हो रहा है, परीक्षा केंद्र पे जाता है, पता चलता परीक्षा निरस्त हो गई। आप बताओ, इस इतना बड़ा लोकतंत्र में मजाक हो रहा है और नौजवान कहाँ जाएगा? आज बेरोजगारी का जो आलम है, आप चलो, आप चले जाओ, आप YOGI आदित्यनाथ से आप सवाल करोगे कि बेरोजगारी के लिए, तो वो बात करेंगे पाकिस्तान की। आप बोलोगे कि लैपटॉप की बात करें, वो बात करेंगे बकरीद की। आप बोलोगे कि महंगाई बढ़ रही है, वो बात
लैपटॉप लैपटॉप की बात करें तो अभी कल या परसों ही उन्होंने लखनऊ में टैबलेट बांट दिया लड़कों को।
अच्छा आप बताओ, इस चुनाव में टेबलेट का क्या मतलब है? ये तो भूजा है। माननीय AKHILEsh यादव जी ने गरीब परिवार जिनका सपना था कि लैपटॉप मिले, देखिए शिक्षा एक माध्यम है कि अमीरी गरीबी जात पात के भेदभाव को मिटा सकता है, वह माध्यम शिक्षा है। AKHILEsh यादव जी ने शिक्षा के मुद्दे पे गरीब परिवारों का सपना था लैपटॉप, मोबाइल तो बहुत छोटी चीज है, उन्होंने लैपटॉप देने का वादा किया, वो टैबलेट देके चले गए। और टैबलेट कब दे रहे हैं? जब उनकी नाव डूब रही है। माननीय AKHILEsh यादव जी ने सरकार बनने के बाद गरीब बच्चों को टैबलेट दिया था, और टैबलेट में आए, बताओ हमारे नेता का मान लो फोटो उन्होंने डाल दिया, कौन सा गुनाह कर दिया? यही विपक्ष को बेईमान लोग मैं कहूंगा कि वो कहते थे बताओ वो लैपटॉप दे रहे हैं, उसमें फोटो लगा दे रहे हैं। आज बताओ YOGI आदित्यनाथ और मोदी का एक किलो नमक पे भी फोटो लग रहा है, पांच किलो अनाज पे फोटो लग रहा है। बेईमान कहते भारत कृषि प्रधान देश है, आप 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 उन बेरोजगारी दूर करो ना, आप तो आम आदमी को टुकड़ा दे रहे हो, आप इस तरीके से कहा जाए। बताओ हम किसान हैं, हम जहां बैठे हैं कि हमारा प्रदेश किसान बाहुल है, आखिर तीनों काला कानून वापस क्यों लेना पड़ा? आज डेढ़ साल से मैं गवाह हूं, मैं दिल्ली गाजीपुर बॉर्डर पर गया था, मैं आपको सच्चा घटना बता रहा हूं कि जब किसान अपना बोरिया बिस्तर लेके उस रोड पे दिल्ली कूच कर रहे थे, तो ये यही YOGI और मोदी की सरकार वहां वाटर कैनन का प्रयोग कर रही थी, उनको बिस्तर को भिगो भिगो रही थी, उनको खाने को फेंका जा रहा था। लेकिन जब उपचुनाव में मोदी की सल्तनत हिली, क्योंकि मोदी कुर्सी बचाने के लिए किसी हद तक जा सकते हैं, वो भारत पाकिस्तान का विलय करा सकते हैं, क्योंकि उनको कुर्सी बचानी है। आखिर आप बताओ मोदी जी बिना बुलाए पाकिस्तान क्यों गए थे? आपको पाकिस्तान से नफरत है, आप पाकिस्तान क्यों नवाज शरीफ कहाँ चले गए थे? ये कहीं ना कहीं ये कुर्सी बचाने के लिए और देश को धोखा देने वाला लोकतंत्र में ऐसा प्रधानमंत्री, ऐसा मुख्यमंत्री नहीं मिलेगा।
किसानों की आप बात करें, लेकिन कहीं ना कहीं बात करें तो अब अब तो बिल वापस हो गया है, कानून वापस हो गया है, तो किसान कहीं ना कहीं BHAJPA का साथ दे रहे हैं कि आपके साथ?
कहीं नहीं, आप बताओ, कई किसानों की सड़क में मौत हो गई, गोलियों से मौत हो गई, लाठी डंडों से मौत हो गई, लाश से बिना मौत हो गई, ठंड से मौत हो गई। किसान भूलेगा क्या आप? आप बताओ, मैं याद करता हूं अगर मोदी की जगह अटल बिहारी वाजपेयी जी आज जो हमारे बीच में नहीं है, मैं मानता हूं अगर अटल बिहारी वाजपेयी जी होते, उन्होंने लोकसभा में भाषण दिया था, सरकारें आएंगी और जाएंगी, सरकार बनेगा बिगड़ेगा। उन्होंने घुटना नहीं टेका था, चौदह दिन की सरकार को गिरा के विपक्ष की भूमिका अदा करके फिर से चुनाव में आए थे। अरे मोदी जी, किसान अगर जिस बिल से किसान नाराज है, आप किसानों के लिए बिल लेके आए थे और किसान ही नाराज है, उस बिल का फायदा क्या है? आखिर जब उपचुनाव में उनको ठोकर लगता है तो तीनों बिल वापस लेते हैं, लेकिन अभी इन पे भरोसा नहीं है, इनका दिल साफ नहीं है, ये कहीं ना कहीं चुनाव बाद पुनः बिल वापस लाएंगे ये लोग।
किसानों की बात करें तो कहीं ना कहीं किसानों के हित के लिए किसान सम्मान निधि भी सरकार दे रही है, जिसमें अभी तक चार किस्त आ चुके हैं और दो हज़ार रुपये हर मही-, दो हज़ार रुपये एक किस्त में आता है और पांचवीं किस्त का किसान इंतजार भी करें। तो जिन किसानों को अगर ये सब लाभ मिल रहे हैं, उनका तो रुझान कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी की तरफ रहेगा ही।
अब आप ये बताओ, जिस तरीके से गंजे को बाल नहीं है उसको मोदी जी ने कंघी दे दिया, डीजल कहाँ चला गया, पेट्रोल कहाँ चला गया, सरसों का तेल कहाँ चला गया? याद करो जब सचिन तेंदुलकर शतक मारता था तो लोग ताली बजाते थे, मिठाइयाँ बढ़ती थी, पटाखा फूटता था। आज मोदी जी ने पेट्रोल में शतक मार दिया, सरसों के तेल में दोहरा शतक मार दिया। और उससे बड़ी बात, जो सिलेंडर साढ़े तीन सौ का मिलता था वो एक हजार पार चला गया। कान ऐसे पकड़ो ऐसे पकड़ो, वो पूरे देश का धन लूट के आज किसानों को दो दो हजार रुपया दे रहे हैं। इससे क्या होने वाला है बताओ? आज कटाई महंगी हो गई, जुताई महंगी हो गई, वो कंबाइन चलाना महंगा हो गया, और डीजल जब बढ़ता है तो भारत की अर्थव्यवस्था कहीं ना कहीं चरमरा जाती है, सारी चीजें महंगी हो जाती है। आज एक कप सिरप जो साठ रुपया का आता था आज एक सौ दस रुपया हो गया, जो दवाई पत्ता पच्चीस रुपया आता था वो सत्तर रुपया हो गया। आप बताओ, गोरखपुर से फरंदा की दूरी पहले ट्रेन में बारह रुपया लगता था, आज साठ रुपया किराया हो गया। प्लेटफॉर्म टिकट जो पांच रुपया था आज पचास रुपया हो गया। एक तरफ से देश का खजाना लूट रहे हैं और टुकड़े में दो दो हजार रुपया किस्त के रूप में किसान को बरगलाने का काम कर रहे हैं। किसान जान चुका है, अब चाहे वो दलित हो, अगड़ा हो, पिछड़ा हो, इस सरकार से सारे लोग त्राहिमाम मचा है। और जिसकी बानगी आप बताओ, तीसरी लहर चौथी लहर की बात कोरोना की कर रहे हैं। इसी कोरोना में जब हमारे उत्तर प्रदेश के लोग दिल्ली, बिहार, बंगाल, महाराष्ट्र, उड़ीसा, हरियाणा कहां कहां से पैदल आ रहे थे कि इसी YOGI की पुलिस दिल्ली में, दिल्ली और उत्तर प्रदेश के बॉर्डर पर लाठी डंडों से मारा जा रहा था, वो किसान पैदल आए, कितने लोगों की मौत हो गई। तब YOGI की बस नहीं निकलती है, सरकारी बस तब नहीं निकलेगी। और जब मोदी की रैली बनाने के लिए, YOGI अपनी रैली सफल कराने के लिए पूरे उत्तर प्रदेश की बस और सारे अधिकारी कर्मचारी लग के उस, उस रैली को सफल बनाने के लिए सरकारी मशीनरी का दुरुपयोग हो रहा है। आप सोचो कभी ऐसा हुआ था क्या? महंगाई आप देखो, जिस तरीके से इन्होंने कहा ग्यारह बजे रात रात कर्फ्यू चालू हो गया कल से, जो जानकारी मिल रही है। आप बताओ दिन में एक एक लाख की रैली होगी, पूरा भीड़, पूरा बाजार भीड़ों से भरा पड़ा है, तो कोरोना नहीं फैल रहा है। लेकिन जब AKHILEsh यादव जी के लाखों करोड़ों नौजवान साथी चार बजे भोर में लाइन लग के उनके विकास रथ को स्वागत करने के लिए, अपने नेता को, अपने नेता को देखने के लिए जब भीड़ उमड़ रही है, तो AKHILEsh यादव जी से भयभीत होकर ये रात कर्फ्यू लगाने का काम करते हैं। अगर कर्फ्यू लगाना हो तो दिन में लगाओ, आज दो दो लाख की मोदी जी भीड़ कर रहे हैं तो कोरोना नहीं फैल रहा क्या? आप खुद सोचो। आप
YOGI जी भी तो आ रहे हैं आप, आप ही के विधानसभा में तीस तारीख को उनकी भी कोई यात्रा है, जन विश्वास यात्रा है, आ रही है।
जब विश्वासों का हत्या करने वाले लोग आज जन विश्वास यात्रा निकाल रहे हैं। आप सोचो अच्छे दिन आएंगे, काला धन आएगा, बेरोजगारी दूर होगी, भारत सोने चिड़िया होगी। क्या हो गया? आज विजय माल्या हमारे देश का खजाना लूट के चला गया, नीरव मोदी लेके चला गया। अभी देखिए ये शिखर पान मसाला वाले के यहाँ जो एक एक सौ पचहत्तर करोड़ रुपए मिलता है, ये भारतीय जनता पार्टी YOGI आदित्यनाथ चंदा मांगते हैं और जब चंदा नहीं मिलता है तो YOGI आदित्यनाथ छापा डलवाते हैं और हमारी पार्टी से उसका कोई वास्ता नहीं है। वो लोग को इत्र कारोबारी, इत्र कारोबारी, कारोबारी। अब वो शिखर पान मसाले का बहुत बड़ा व्यापारी है जो भारतीय जनता पार्टी का फंडिंग करता था और जब वो पैसा देने से मना कर दिया, जब उसको, चूंकि व्यापारी समझता है कौन सरकार बनती है कौन सी बिगड़ रही है, जब लगा लगा YOGI की सरकार जा रही है, उसने चंदा देने से मना कर दिया, तो YOGI आदित्यनाथ उसके यहाँ छापा डलवा के वहां से पैसा अपने खजाने में भरने का काम।
छापा तो कुछ दिन पहले से लगभग SAMAJWADI PARTI के नेताओं पर भी पड़ रहा है और AKHILEsh जी भी ये कह रहे हैं कि ये टाइमिंग गलत है और BHAJPA के साथी हैं संजय निषाद, उन्होंने भी यह कहा कि कहीं ना कहीं ये टाइमिंग गलत है, चुनाव से ठीक पहले सपा के नेताओं के ऊपर जो छापा पड़ रहा है उसकी टाइमिंग गलत है।
देखिए, मोदी जी को भनक लग गई, उनके सूत्र जो इंटेलिजेंस है, आईबी है, जो राह है, जो उनके सूत्र है, उन्होंने कहा कि YOGI आदित्यनाथ के चेहरे पे चुनाव भारतीय जनता पार्टी बुरी तरीके से हारने जा रही है। और इस चुनाव में YOGI आदित्यनाथ महाराज जी से पूरा पावर छीन के आज एक हफ्ते के अंदर मोदी पे देश का प्रधानमंत्री तेरह तेरह सभा कर रहा है। एक AKHILEsh यादव लाल टोपी से चिढ़ है, वो बताओ एक प्रधानमंत्री देश के इतने बड़े सूबे का प्रधानमंत्री, वो कहता है लाल लाल टोपी वाले खतरे के वो निशान है। अरे हमारा भी खून लाल है और मोदी जी आपको लाल खतरे से निशानी है, लाल तो इंकलाब का निशान है, लाल तो हमारा खून है। आप लाल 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 रंग से बात करते हो, अपना उंगली चीर के दिखा दो, अगर आपके खून पीला निकल जाएगा उसी दिन मैं आपका जिंदाबाद कह दूंगा। ये धर्म को बांटने वाले लोग हैं, मजहब को बांटने वाले लोग हैं, ये लोकतंत्र की हत्या करने वाले लोग हैं, ये लाशों पर राजनीति करने वाले लोग हैं। आप करो, माँ गंगा ने मुझे बुलाया है, 2014 में भाषण दिया था, माँ गंगा ने मुझे बुलाया है, आज चले जाओ, माँ गंगा जहां थी उससे पचासों साल दुर्गत के हालात हो गया, हजारों रुपए निकल चुके हैं और इसी माँ गंगा का पानी, गंगा जल पूरे विश्व में जाता था।
कॉरिडोर तो बन के तैयार हो गया बनारस में।
अच्छा, कॉरिडोर से आपका पेट भरने वाला है क्या? अभी आपको तनख्वाह ना दे कहो जय श्री राम, खाना मिल जाएगा आपको। मैं भारतीय जनता पार्टी, आप बहुत बड़े शुभचिंतक हो, आप चले जाओ पेट्रोल पंप पे कह दो मैं जय श्री राम, तो पेट्रोल पचास रुपये लीटर मिल जाएगा क्या?
खाना नहीं मिल जाएगा और सरकार नहीं बन जाएगी, लेकिन कहीं ना कहीं जो भारतीय जनता पार्टी है धर्म को लेकर थोड़ी सी सक्रियता उसकी देख सकते हैं हम लोग, और यही कारण है कि जीत भी तो जाते हैं लोग।
अब आप बताओ, देश को मूर्ख बना के आप एक बार गद्दी हासिल करना चाहते हो, दो बार, आखिर आखिर YOGI आदित्यनाथ महाराज से पावर क्यों छीना गया? देश का गृह मंत्री, देश का प्रधानमंत्री आज उत्तर प्रदेश में डेरा डाला हुआ है। और जो छापे की बात आप जहां तक करते हो, अभी चुनाव नजदीक आने दीजिए, जब इनकी जमीन हिलेगी तो बहुत छापा पड़ेगा। आपने बंगाल में देखा नहीं क्या? बंगाल में क्या हुआ? बंगाल में मोदी ने केंद्र की एजेंसी लगा के पूरा अत्याचार और जुल्म किया। मैं लेकिन मैं धन्यवाद देना चाहता हूं बंगाल की सम्मानित जनता को, उन्होंने ममता दीदी तो पूर्व बहुमत से सरकार बनाया। उसी तरीके से उत्तर प्रदेश में साढ़े तीन सौ प्लस सीट SAMAJWADI PARTI जीतने जा रही है। मैं एक उदाहरण अपना देता हूं, मैं एक गरीब परिवार से निकल कर पहुंचा हूं, आपने मेरे चौपाल में देखा है, हमारे चौपाल में लोग अपने आप बिना बुलाए, भाड़े की भीड़ नहीं है, दो दो तीन तीन सौ लोग रात में नौ बजे दस बजे चौपाल में हमारा भाषण सुनने के लिए आते हैं, क्योंकि आम जनमानस ये तय कर चुका है। हमारे यहाँ का स्थानीय विधायक जी हैं, हमारे यहाँ के उन्नीस सौ बावन में गौरीराम विधायक थे, उनकी बीबी विधायक थी, एक बार वो स्वयं विधायक थे, तीन बार वो विधायक थे, धानी ब्लॉक के रहने वाले हैं। उनका उनका परिवार आज धानी बाजार में चूड़ी और बिंदी बेच के जीविकोपार्जन कर रहा है। और हमारे यहाँ के विधायक जी तीन बार के विधायक, आज चले जाओ, अभी हिंदुस्तान पेपर निकाला, सबसे अमीर विधायक का तमगा लग गया। सबसे उस मंडल में उतना बड़ा विद्यालय किसी के पास है क्या? आज हजारों करोड़ के मालिक हो गए, कहां से हो गए? ये हमारा आपका पैसा लूट लूटने वाले लोग हैं, ये गिट्टी और चोवा चुराने वाले लोग हैं, ये लकड़ी चोर लोग हैं, ये थाने की दलाली करके आज अपने खजानों को भरने का काम किया है। लेकिन मैं आपको विश्वास दिलाता हूं, माननीय विधायक जी की आंख की पट्टी नहीं खुलती है। उनके सगे भाई धानी से बीडीसी का चुनाव लड़ते हैं, एक सौ सतहत्तर वोट से हार जाते हैं। उनके खिलाफ हम निर्दल जिला पंचायत लड़े थे, वो बहुत पैसे वाले एक साहनी को लड़ाए थे, हम भी एक नए लड़के साहनी को लड़ाए थे। आपने देखा होगा साढ़े पांच सौ वोट से जीतता है और चालीस घंटे बाद भारतीय जनता पार्टी विधायक का प्रत्याशी चौथे नंबर पे रहता है। वो सत्ता के गु, गु, गुमान में वो माला अबीर पहन के घूमता है, और जो पहले नंबर पे था वो आंख में आंसू भर के, चूंकि गरीब परिवार का लड़का था, वो नौजवान था, वो रोना वो, वो, वो रोना शुरू कर देता है। उस लड़ाई को लड़ा गया। अब लोग मुझे विवादित कह दें चाहे जो कह दें, हम लड़ के यहाँ तक पहुंचे हैं, हमने लड़ा, आखिर जीत हासिल हुई कि नहीं हुई? आप बताओ, वो चुनाव जीता नहीं जीता? आखिर स्थानीय विधायक को हार का मुंह अपना भाई बीडीसी हार गया, सारी सीट जिला पंचायत की हार गए। अब इससे बड़ा क्या लोग आप?
आप इतना आरोप तो लगा रहे हैं विधायक जी के ऊपर, लेकिन अगर देखा जाए तो अगर ये आरोप इतने सही हैं और इतनी कमियां हैं तो आखिर तीन बार से जनता चुन क्यों लेती है?
अच्छा ठीक है, तीन बार से क्या इनको बीडीसी लोग हराए हैं? तीन बार से विधायक जी ने जिस पे हाथ रखा था, क्योंकि ये नौजवान विधायक थे, हमारे जैसे कितने हजारों लोगों ने कहा था कि ये अच्छा काम करेंगे, इनकी सरकार आएगी। इन्होंने ख्वाब दिखाया था कि अभी मैं विधायक हूं, मेरी सरकार नहीं है, सरकार बना देना, फरेंदा का विकास आगे चला जाएगा। आप चले जाओ, हमारे यहाँ तीन अस्पताल है, धानी में, बृजमनगंज में और बंकटी अस्पताल है। पूरे अस्पताल में कुत्ते घूमते हैं, सांप काटने सुई नहीं है, बंदर काटने सुई नहीं है, कुत्ता काटने सुई नहीं है, और डॉक्टर समय पे आते नहीं हैं। हमारी सरकार ने बंकटी अस्पताल को पंद्रह लाख रुपए का अल्ट्रासाउंड मशीन दिया था। आज चले जाओ, सारे डॉक्टर बाहर से दवा मंगाते हैं। विधायक का काम होता है, लेकिन विधायक ने अपने खजाने को भरने के लिए जो सड़क बनाए, एक महीना सड़क नहीं चली है। मेरा चैलेंज है, चुनौती है, माननीय विधायक जी मेरे सामने आके हमसे वार्तालाप करके देख लें, अगर मेरी बातों का जवाब दे देंगे मैं राजनीति से इस्तीफा दे दूंगा, क्योंकि हम जिम्मेदारी आपकी है। आप धानी से बृजमनगंज सड़क बनाते हो, एक महीने के अंदर सारी सड़कें टूट जाती हैं। आप धानी से लोटम बनाते हो, सारी सड़कें टूट जाती हैं। और माननीय विधायक जी सोचो, सबके थाली का खाना छीनने का काम किए। जब विधायक जी को ठेकेदारी की एबीसीडी नहीं पता थी, इसी फरेंदा में कितने ठेकेदार एक क्लास के ठेकेदार थे। आज चले जाओ, वो भूखे मर रहे हैं वो ठेकेदार।
आज बारह हजार का शौचालय से लेके बारह हजार का करोड़ विधायक जी काम कर रहे हैं। विधायक जी इस पूर्वांचल के सबसे बड़े ठेकेदार, सबसे अमीर विधायक हो गए हैं। किसका पैसा है, कहां से पैसा आया है? ये बड़ा सवाल है मेरा। मेरे सवाल का जवाब दे दे, मेरे हम मुझे संतुष्ट कर दे, मेरी बातों का जवाब दे दे। अभी पिपरा मोहनी में विद्यालय बनवा रहे थे, भीटे की जमीन पर विद्यालय बनवा रहे हैं, इनका भाई ठेकेदार है। और सबसे सबसे अच्छी बात जानकारी मैं आपको दे दूं, जहां जहां विधायक जी का काम चलता है, सड़क बनती है, वहां के पेड़ों को काट के विधायक जी का आराम मशीन पर लकड़ी लखनऊ दिल्ली जाती है। आप चले जाओ, एक गरीब परिवार का ये टहनी काट लेता है, दरोगा उसे घर में चला जाता है। और विधायक जी के मैं खुला चैलेंज करता हूं, पूरे मंडल में सबसे ज्यादा लकड़ी कटती है तो मराठा में इनके यहाँ, इनका आरा मशीन के यहाँ से कटती है। कोई दरोगा नहीं पूछता है, कोई पुलिस नहीं पूछता, वन विभाग के कर्मचारी नहीं पूछते, क्योंकि सरकार में बैठने वाले लोग हैं। अभी दुर्गा विष्णुपुर अदरौना में दलित बेटी से बलात्कार होता है, हम हमें लोग विवादित करते हैं। एक बारह साल की बच्ची के साथ बलात्कार होता है और विधायक जी का रिश्तेदार कमलेश प्रताप सिंह तत्कालीन एसओ रहते हैं, वो हम वो उस बारह साल बच्ची को पेट फाड़ दिया जाता है और वो दरोगा बेशरम दरोगा कहता है कि इस बेटी को जानवरों ने खा लिया है। तो मैं इत्तेफाक से बाहर था, मैं अगले दिन आता हूं, मौके पे जाता हूं, मैं उनके बाप से पूछता, पिता से पूछता हूं कि क्या हुआ था, बच्चे पे शरीर पे कपड़ा था नहीं था। उन्होंने कहा कि मेरी बेटी का लाश मिला, पेट का नीचे, नीचे का सारे अंग को काट दिया गया था, निकाल दिया गया था। और दरोगा जी सादे कागज पे साइन करा लिए। जब पुलिस अधीक्षक को पता चलता है कि अमित चौबे अपने क्षेत्र में आ गया है, तो उसी रात उस थानेदार को हटा के अपने यहाँ पीआरओ बनाते हैं। और जब मैं पूछता हूं कप्तान से कि आखिर बताओ इस बच्ची के साथ अन्याय हुआ, तो उन्होंने कहा अमित चौबे जी एनिमल बाइट है, पोस्टमार्टम में बाइट एनिमल आ गया कि जानवर ने खा लिया। हमने कहा पोस्टमार्टम से पहले आप ज्योतिष हो क्या, आपको कैसे पता जानवर ने खा लिया? हमने कहा जानवर ने अगर खाया है तो उस बच्ची का कपड़ा किसने निकाला है, जानवर कपड़ा निकालेगा नहीं। आखिर मेरी बात सही हुई। और जब मैं ट्वीट करता हूं शासन को, प्रशासन को, कमिश्नर को, तो यही प्रदीप गुप्ता एसएसपी SP को महाराजगंज ने मेरे Facebook अकाउंट को एक महीने के लिए ब्लॉक कर दिया था, मुझे धमकी दी गई थी।
Facebook अकाउंट देखिए, Facebook से मैं भी जुड़ा हूं, आप आपके Facebook से भी जुड़ा हूं और विधायक जी के और स्थानीय लगभग सभी नेताओं के Facebook से जुड़ा हूं। आपके Facebook एक रोचक कहानी है, आप आपके समर्थकों में और स्थानीय विधायक जी के समर्थकों में काफ़ी नोकझोंक देखने को मिलती है सोशल मीडिया पे, और उसमें आप भी शामिल होते हैं, लाइव आते हैं और आप भी अपनी प्रतिक्रिया भी देते हैं। तो इसका क्या राज है, क्यों आखिर इतनी नोकझोंक, जितनी जमीनी जमीन पे दिखता है उससे कहीं ज़्यादा सोशल मीडिया पे देखने को मिल रहा है फरेंदा विधानसभा में?
सबसे पहले मैं अपनी बात पूरी कर लूं। उस बेटी को तीन दिन के बाद मेरी बात सही होती है, उन तीन दरिंदे पकड़ा जाते हैं जो बच्ची से बलात्कार करते हैं। अभी तक विधायक उनके घर नहीं गए, उस दरोगा पे कार्रवाई नहीं हो गई क्योंकि वो दरोगा विधायक जी का रिश्तेदार है। और रही बात सोशल मीडिया की, क्यों हम गरीब परिवार से रहने वाले, हमारे पास पैसा नहीं है कि मैं विज्ञापन दे सकूं, मैं बुला सकता हूं, मैं ये सोशल मीडिया एक माध्यम है। आखिर विधायक जी को हमसे बेचैनी को है इतना?
मैं विधायक हूं नहीं, मैं सांसद हूं नहीं, मैं सरकार में हूं नहीं, मैं SAMAJWADI PARTI का छोटा सा कार्यकर्ता हूं। अमित चौबे चौपाल लगाएगा, अमित चौबे में जब भीड़ जुटती है तो विधायक जी बौखलाहट हो जाते हैं। क्योंकि मैं
मैंने मैंने उनसे भी बात की, उन्होंने बताया कि विपक्षियों का काम है आरोप प्रत्यारोप लगाना, मेरे काम को देखकर जनता मुझे चुनेगी, मैं विपक्षियों के आरोप से नहीं कोई ज़्यादा फर्क पड़ता है।
विधायक जी पांच काम बता दे अपना, सड़क के अलावा पांच काम बता दे। मैं आपके चैनल से माध्यम चेतावनी देता हूं, सड़क के, सड़क तो उनकी मजबूरी है बनाना, क्योंकि सड़क ने बजरंगी सिंह को माननीय बजरंगी सिंह बनाया है, तो सड़क बना के एहसान नहीं कर रहे हैं। अरे आप मेडिकल कॉलेज खोलते, अस्पताल बनाते। माननीय विधायक जी आपने पंद्रह तल्ले का विद्यालय बना लिया, किसका खजाने का पैसा है?
विद्यालय में आखिर अगर विद्यालय बना है, ठीक है, विधायक जी ने विद्यालय बनवा लिया, लेकिन शिक्षा का कार्य हो रहा है, स्थानीय लोग, स्थानीय छात्र ही उसमें पढ़ रहे हैं, तो कहीं न कहीं उस पर टिप्पणी करना,
इस, इस मंडल का सबसे महंगा विद्यालय है।
यह तो बहुत अच्छी बात है, आपके क्षेत्र में है, कहीं न कहीं देखा जाए तो।
अच्छा डाका डालोगे? एक, एक, एक माननीय विधायक का विद्यालय है और जनता का खजाने का पैसा है।
डाका, डाका डाल के बन।
आप, आप पचास परसेंट शिक्षा माफ कर दो, गरीब बच्चों को निःशुल्क पढ़ा दो, मेरा सवाल नहीं रहेगा।
चलिए, विद्यालय की अगर बात कर रहे हैं तो मैं भी इस विधानसभा को नज़दीक से देखता हूं और मैं भी यहीं का हूं, इस विधानसभा में मेरा भी घर है। SAMAJWADI PARTI के कुछ नेता हैं आप ही के पार्टी के, उनके भी बड़े अच्छे अच्छे दो दो तीन तीन मंजिले के विद्यालय बने हैं। एक जंगल में आप जाएंगे, आपके नए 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 पार्टी में शामिल हुए उनके भी हैं। एक आप ही के नेताजी हैं, उनका आप, आपके आवास से बस थोड़ी दूरी पे है। तो अगर विद्यालय की बात करें तो विद्यालय तो अन्य लोग भी बनवा रहे हैं आपके पार्टी के।
वो विधायक है क्या? विधायक तो है नहीं, वो क्या करता है?
अच्छा, मतलब नेता बनवा सकता है, विधायक नहीं।
आप नहीं, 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 वो विधायक आखिर तीन बार का विधायक का खजाना कहां से आ गया? आप हमको ही सवाल दो। मैं विधायक रहूंगा तभी तो आप हमसे सवाल करोगे। भाई हम विधायक हैं, हम कार्यकर्ता हैं, आम कार्यकर्ता हैं। आखिर विधायक जी पंद्रह साल पहले क्या थे आप हमको बता दो। मोटरसाइकिल से चलते थे, आखिर कौन सा खजाना आ गया? आखिर गौरी राम प्यारी देवी तीन बार विधायक थे, और जब विधायक के एक बार छींकने से सरकार हिल जाती थी, वो कद विधायक का था, तो गौरी राम प्यारी देवी के परिवार अब वित्तीय, अ, बिंदी और चूड़ी बेच रहे हैं। अब विधायक जी का खजाना देखो, उनके भाई, उनके भतीजा विधायक जी, तीसरा कोई आदमी उससे पैसा नहीं कमाया है। मेरा, मैं विद्यालय के उस पर नहीं कर रहा हूं, ठीक आपने आपने पिता-, पिताजी के नाम से विद्यालय बनाया। इसी कोरोना काल में माननीय विधायक जी जब स्कूल बंद था, अपने स्कूल के बच्चों से फीस लिया गया, अपने यहाँ जो स्थानीय अध्यापक थे उनका आधा तनख्वाह दिया गया। ये कहाँ का जुल्म है? मैं विधायक होता, मेरी इतनी बड़ी इमारत होती तो कोरोना काल में मैं क्वारंटाइन सेंटर बना देता अपने विद्यालय को। और सारी बसें, विधायक जी के पास जो जानकारी आती है कि उनके पास दो विद्यालय हैं, एक बिजवंगंज में, एक फरंदा में, और मंडल में सबसे महंगा विद्यालय, सबसे बड़ा विद्यालय है मैं उनको जगह विधायक होता तो मैं उस स्कूलों को क्वारंटाइन सेंटर बना देता, पांच दस करोड़ रुपए खर्च कर देता कि फरेंदा की जनता ऑक्सीजन बिना ना मरे, बेड बिना ना मरे। और जब हमारी फरेंदा की जनता दिल्ली या बंबई से पैदल आ रही थी, वो बस गाजीपुर बॉर्डर पर लगनी चाहिए थी, वो नोएडा में लगनी चाहिए थी कि हमारे फरेंदा विधानसभा में आदमी पैदल नहीं आएगा। आखिर बस खड़ी थी ना, विद्यालय बंद था ना, सोच होनी चाहिए। ये सोच माननीय विधायक जी की नहीं है, इनकी सोच है कि हमें आज सौ, सौ करोड़ कमाना है, कल हजार करोड़ कमाना है। आज उनकी स्थिति आठ हजार करोड़ से ऊपर की हो चुकी है।
चलिए आखिरी सवाल लेते हैं क्योंकि समय की थोड़ी कमी है। अगर आप विधानसभा पहुंचते हैं, SAMAJWADI PARTI आपको टिकट देती है, आप लड़ते हैं और जनता आपको विधानसभा लखनऊ भेजती है, तो आपके वो कौन से काम, पांच काम होंगे जो आप सबसे पहले इस क्षेत्र के लिए करना चाहेंगे?
सबसे पहले मेरा काम है कि आज हमारा विधानसभा बहुत पिछड़ा हुआ विधानसभा है। आज हमारे विधानसभा के नौजवानों से मैं बात शुरू करूंगा, थोड़ा समय लूंगा आपका। आज हमारा नौजवान लखनऊ जाता है परीक्षा देने के लिए, दवा कराने के लिए, आज वो स्टेशन पे सोता है। अब माननीय विधायक जी का कमरा बंद रहता है। सबसे पहले मैं व्यवस्था करूंगा कि हमारे फरेंदा विधानसभा की जनता को इलाज के लिए ना लखनऊ जाना पड़े, ना गोरखपुर जाना पड़े, इसी सरकारी अस्पताल में वो सारे बीमारियों को डॉक्टर को बुला के बैठा के और समय से बैठा के एक रुपए की पर्ची पे कैंसर तक का इलाज यहाँ के डॉक्टर, यहाँ का अस्पताल करेगा। सबसे पहली प्राथमिकता मेरी ये है। दूसरी प्राथमिकता यह है कि हमारे देश, हमारे विधानसभा के लोग दिल्ली, बंबई, कहाँ कहाँ जाते हैं, कुवैत जाते हैं कमाने के लिए। मैं ऐसा कोई संसाधन करूं कि हमारी विधानसभा की जनता अपना रोजी रोटी यहीं अच्छे से चला सके। और निःशुल्क तीन ब्लॉक हैं, तीन ब्लॉक में शानदार विद्यालय बनाने के, बनाने का काम किया जाएगा कि कम से कम आज शिक्षा एक माध्यम है कि गरीबी अमीरी का भेद खाई मिटा सकती है। उन तीनों ब्लॉकों में शानदार एक बढ़िया विद्यालय, इंटर कॉलेज, डिग्री कॉलेज। आज हमारे इस विधानसभा में एक ही कन्या इंटर कॉलेज है। सबसे पहली प्राथमिकता है उसको डिग्री कॉलेज की मान्यता दिलाने के लिए, कम से कम गरीब लड़कियों का अच्छे से सरकारी खर्चे पे उनकी पढ़ाई हो सके। चौथा क्या है, माननीय विधायक जी जितना जमीन कब्जा किए हैं, अगर मैं विधायक होऊंगा तो माननीय विधायक जी आपकी जांच तय है, क्योंकि आपके YOGI जी का बुलडोजर बहुत तेज चलता है। विधायक जी चक्करवा ताल से कब्जा कर लिए, धानी में खेलकूद मैदान कब्जा कर लिए, अभी धानी इनका कार्यालय है, कार्यालय के पीछे साहनी परिवार का दीवार तोड़ के जमीन कब्जा कर लिए, आज वो बेमौत मर गया वो परिवार। विधायक जी आपके भी खजाने की जांच होगी। और चौथा मेरा सबसे बड़ा है कि आज खेल एक ऐसा माध्यम है कि लोग आगे जा सके। अभी आपने जयपुरिया में देखा होगा स्टेडियम बना है, किस मानक पे बना है, करोड़ों रुपए वारा नारा हो गया। कम से कम तीनों ब्लॉकों में एक बड़ा अच्छा अच्छा स्टेडियम बनाया जाए कि वहां गरीब परिवार के लड़की, बेटी, बेटा जिस खेल में रुचि हो उस खेल में अच्छा कोच की व्यवस्था कराया जाए, क्योंकि जब होनहार खेल से निकलता है तो आगे जाता है। पांचवा मेरी सबसे बड़ी समस्या है कि हमारे विधानसभा में पुलिस की दादागिरी चरम पर है।
क्योंकि थाना और तहसील, अगर वास्तव में थाना और तहसील सुधर जाए तो आम जनता सबसे सुकून में बैठेगी, क्योंकि सबसे ज्यादा लाचार थाने और तहसीलदार लोग करते हैं। आज ये नकल निकालने के लिए लेखपाल, लेखपाल पैसा मांग रहा है, तहसीलदार पैसा मांग रहा है, मार खाने बाद दरोगा पैसा मांग रहा है। जिस दिन मैं विधायक हुआ, ऊपर वाला मुझे मौका दिया, मां लहड़ा मुझे मौका दी, तो उस थानेदारों को हैसियत उनको बताने का काम किया जाएगा कि गरीब जनता के लिए आप न्याय के लिए बैठो, कुर्सी आपकी नहीं है, वो थाना आपका नहीं है, ये थाना हमारी आपकी हिफाजत करने के लिए हमने आपको बैठाया है, ना कि मेरा शोषण करने के लिए बैठाया है। और जिस दिन मैं विधायक बनूंगा तो हमारे विधानसभा में चार थाने हैं, मैं चेतावनी और चैलेंज देना चाहता हूं, उन थानेदार की हिम्मत नहीं होगी किसी गरीब मजलूम दलितों पिछड़ों का वो शोषण कर सके। ये मेरे सपना है, क्योंकि हम ऐसा काम करें जिससे आदमी आगे आए। और कम से कम बताओ, आज विधायक जी के साथ जिंदाबाद मुर्दाबाद लोग नारा लगाने वाले लोग, लेकिन विधायक जी ने उनको क्या कर दिया है, उनको भैंस बना दिया है। उनके समर्थक पांच साल जिंदाबाद मुर्दाबाद करेंगे, सारा खाना भैंस को खिलाते हैं उनके समर्थक। अच्छा, दूने की बारी आती है तो विधायक जी के भाई और भतीजे बाल्टी लेकर दूने का काम करते हैं, खिलाएगा जनता। उनके समर्थक उस भैंस को दिन भर चराते हैं, खिलाते हैं, चरी काट के लाते हैं। और जब दूने की बारी आती है तो विधायक जी का बाल्टी, भाई भतीजा बाल्टी लेकर दूने का काम करते हैं। आज सबसे ज्यादा खजाना किसका भरा है, उनके किस समर्थकों का? BJP के कई ऐसे नेता हैं जिनका नाम निशान बजरंगी सिंह ने मिटाने का काम किया है, उनको कैडर को खत्म करने का काम किया है। कई ऐसे BJP के नेता हैं, अगर उनके विधायक जी के घर नहीं जाते हैं तो उनके खिलाफ फर्जी मुकदमा हो जाता है। ये व्यवस्था है, इसलिए आप कुर्सी पाए हो, दमन करने के लिए आए हो। इस दमन को खत्म करने के लिए उसका एक रास्ता है। मैं आपको इस चैनल के माध्यम से 2022 में SAMAJWADI PARTI की साइकिल लखनऊ जाएगी, 2022 में SAMAJWADI PARTI की साइकिल लखनऊ जाएगी, इसका आभास माननीय विधायक जी को हो चुका है। आपके चैनल से माध्यम कर रहा हूं, अब विधायक जी तीसरे नंबर पे रहेंगे, नोट कर लीजिएगा, तीसरे नंबर पे रहेंगे।
चलिए, तो ये थे हमारे साथ अमित चौबे जी, SAMAJWADI PARTI के नेता हैं, विधानसभा की दावेदारी कर रहे हैं। इन्होंने कहा कि विधायक जी तीसरे नंबर पे रहेंगे और इन्होंने अपने भी बताया कि अगर यह विधानसभा पहुंचेंगे तो इनके क्या काम होंगे जो इस क्षेत्र की जनता के लिए यह करना चाहेंगे। साथ ही इन्होंने स्थानीय विधायक भारतीय जनता पार्टी के बजरंग बहादुर सिंह विधायक हैं, उनके ऊपर भी आरोप लगाए। अब आरोप कितने सही हैं कितने गलत हैं यह तो चुनाव नतीजे ही बताएंगे और फरेंदा विधानसभा की जनता ही बताएगी किसे विधायक चुनती है। यह भी देखेंगे चुनाव नतीजों के बाद, और चुनाव नतीजों के बाद फिर इनसे बात होगी और विधायक जी से भी बात होगी और देखेंगे कि यहाँ की जनता किसे विधानसभा पहुँचाती है। ऐसे ही तमाम छोटी बड़ी खबरों के लिए हमारे साथ बने रहें और देखते रहें UTKARSH Patrika.